नमस्कार दोस्तों मैं प्रिंस हैनी आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में आज हम बात करेंगे ब्रिजिज डिजाइन के बारे में जो की अप्लिकेशन ओफ इलास्टिसिटी के अंदर ही आता है कि हमें तक जैसा कि हमने बात की थी कि जो ब्रिजिजолот है जो हम डीजाइन करते है इस तरह से डिजाइन करते हैं तकि वो अपने हो टूट जाए्यां पर relief हो जाएं तो इसलिए bridges के design में भी ध्यान लखना बहुत ही जरूरी होता है अब जब भी bridges को design किया जाता है उनको इस तरह से design किया जाता है कि वो band ना हो या फिर वो break ना कर जाए जब उनके उपर से heavy traffic भी चले तब भी या फिर अपने oven weight के कारण अपने खुद के weight के कारण ना band हो जाए या deform हो जाए या तूट जाए इसी तरह से हमें पता है कई बार तेज हो आए चलती है तेज बरसात होती है तुफान भी आते है उनके कारण से जो force उसके ओपर पड़े उसके कारण से भी ना band हो जाए या तूट जाए तो bridges का design जो है इस तरह से किया जाता है तो इस case के लिए क्या है हम एक example लेंगे इस case के लिए क्या होता है मान लिजिए कोई एक लंबी इस तरह की कोई बार है हमारे पास और जो इसकी length है वो L है तो इसकी length हम मान लेते हैं कि कोई एक लंबी बार है L की और इसकी जो B breath जो है वह मान लेते हैं कि जो breath है वो है हमारी B और जो depth है यहां से यानि कि यहां तक यह जो D है यह depth है इसकी तो यह सारे चैजाते हैं वाई इसको मान लेते हैं जो young modulus of elasticity है या कहें कि young modulus of material हम मान लेते हैं अब क्या होगा मान लिजी आप इसके ऊपर जो है w load को apply करते हैं इसके ऊपर आपने w load apply किया w यानि कि जो mass into gravity के कारण जो weight पड़ेगा जो mass है और इसके जो gravity है वो इसको नीचे की तरफ खीचेगी तो खुद का mass और gravity तो weight हमने या फिर जो है कोई भी weight आप इसके ऊपर apply कर रहे हैं वो जो mass है into gravity कुछ भी आप ले लिजी तो weight जो है आपने इसके ऊपर apply किया मान लिजी आपने middle में इसके apply किया है बिल्कुल तो जो इसके इंदर depression आता है यानि कि जब आप इसके ऊपर apply करते हैं कोई barley आपने load apply किया तो कि इसने अपनी shape को change किया इस तरह से मान लिजीए इसने अपनी shape को change कर लिया तो यह जो है shape इसकी इस तरह से change हो गई हम यह वैसे ही मान लेते हैं कि इस तरह से change हो गई अब इसकी अंदर देखिए जो deflection आई है मान लिजीए इसका एक central axis आप ले लिजीए तो इसका भी एक जो मिडल पॉंट पे लेड निंवolie है इस गीस बार के अंदर वैसे जो यह फोर्मुले से गवार मिम सब्सक्राइब को पर रिबान Ö Lights दो मले में सब्सक्राइब ओट होते हैं जो हमारे वीfal इम होती है उनके bending shear force, bending moment वो सारे question हम पहले कर चुके हैं हमारे पास वो वीडियो अबलेबल है वो आप देख सकते हैं हमारी channel पर जाकर तो delta जो है wl cube y4 ybd cube यह हमारा formula बनता है अब इसके देखिए यहाँ पे यह जो depression है यह किसके directly proportional है यहाँ से अगर आप देखें यह तो by के अंदर है तो l के directly proportional है यानि कि अगर आपको smaller delta चाहिए यानि कि smaller आपको depression चाहिए कि यह जादा ना हो depression तो इसके लिए क्या होगा जो l होगा यानि कि यह length है l यह हमारी small होनी चाहिए तो जो length है वो हमारी small होनी चाहिए तो यहाँ से एक तो यह चीज़ पता चलती है और जो delta है inversally proportional किसके है young modulus के यह तो constant है young modulus के b के breath के और d के depth के यानि कि y, b और d अगर जो है यह जादा हो जाएंगी अगर यह जादा हो जाएंगी तो यह small होगा यानि कि अगर आपको smaller delta चाहिए depression तो जो हमारा y है young modulus, b है breath और d है depth यह जो चीज़े है यह हमारी large होनी चाहिए क्यों? क्योंकि यहाँ पर delta देखे इस formula के अंदर directly proportional l के आप लिख सकते हैं और inversally proportional जो है 1 by y, b, d, q के लिख सकते हैं तो इस तरह से जो है इन चीजों के सब के जो है inversally proportional है वैसे ही हमने एक formula बनाया है कि जिससे हम समझ सके कि inversally है यानि कि यह ज़्यादा होगा तो यह कम होगा, यह ज़्यादा होगा यह ज़्यादा होगा, लेकिन अगर यह कम होगा तभी यह कम होगा अगर यह जादा होगा तो यह जादा हो जाएगा तो directly or universally proportional आप इस formula से समझ सकते हैं तो हम क्या करते हैं इस तरह से जो beam सान को design किया जाता है कि जो उनकी breath है और जो depth है जादा से जादा रखी जाती है लेकिन यहाँ पर भी एक हमारे पास क्या चीज़ आती है जैसे जैसे आप जो है depth को जादा ही बढ़ा दें ये मान लीजिये आपने जो है depth जहें जादा ही बढ़ा दी किसी बीम की इस तरह से कोई बीम मान लीजिये और आपने इसकी depth को इतना बढ़ा दिया तो यह कईम बार बीम जो है अपने खुदगे weight के कारण ही band हो जाता है अपने खुद के लेने पड़ती है इसे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं तो हम यह क्या करना पड़ता है यानि कि यह जो बी है और जो यह इन दोनों के बीच में कम्प्रोमाइज इन दोनों के बच लेंगे नहीं पड़ती है लें की बीच में तो हम क्या कर सकते हैं इस तरह की सक्षण की वजय है कहीं पर use करना है, तो हम eye section के girder use कर लेते हैं इस तरह से. तो यहां पर देखिए इस तरह कि जो इस section के हमारे पास अगर आप eye shape girder use करते हैं तो दोनों के बीच का यानजी breath भी आपकी हो जाती है और जो depth भी है आप ले सकते हैं. तो इस तरह का compromise हम इसके अंदर ले लेते हैं जब भी Bridges को design किया जाता है जहां पर जो है हमें depth जाद रखनी होती है तो इस तरह से breath और D के बीच में एक इस तरह का compromise कर लिया जाता है और Bridges को इस तरह से कहीं जगा design किया जाता है तो यह सार जा यह formula जो हमें यह formula आपको याद रखना है कि यह जो depression है यह होता है हमारा इसके through जो है आप सारी चीज़ें जो है समझ सकते हैं कि कौन सा बढ़ेगा तो किस कारण से depression ज़्यादा होगा कौन सा घटेगा तो किस कारण से यह कम होगा तो थेंकिये वीडियो देखने के लिए और इशिकरा की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल Learn and Grow भी हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद